Anode ray tube experiment. Anode ray tube experiment Goldstein scientist ने 1886 में पेश किया था। 1886 से पहले जो हमारे पास प्रीवियस वीडियो है या प्रीवियस थ्योरी है discharge tube की, वो है हमारे पास cathode ray tube experiment, जिसमें कैथोड रेज डिस्कवर हुई थी और इसके अंदर हमारे पास एनोड रे डिस्कवर हुई है। कैथोड रेज जो थी वो हमारे पास नेगेटिव से मतलब कैथोड से निकली थी और एनोड की तरफ गई थी, इसलिए उन्हें cathode ray tube कहा था। और बिल्कुल इसके अपोजिटली एनोड से कुछ रेज निकलेंगी जो कैथोड की तरफ आएंगी, तो इसलिए हम उन्हें cathode ray anode ray tube experiment कहेंगे। एनोड से निकलेंगी और हमारे पास कैथोड की तरफ आएंगी तो वो हमारे पास anode ray tube experiment कहलाएगा या एनोड रेज कहलाएंगी। इसका बैकग्राउंड देख लेते हैं कि when the study of gases in discharge tube at low pressure, जब Goldstein scientist ने स्टडी कर रहे थे गैसेस की इन discharge tube, इसी discharge tube के अंदर, इसको discharge tube इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके हम हाई वोल्टेज के साथ कनेक्ट करके चार्जेस प्रोवाइड करते हैं। ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक इलेक्ट्रोड मौजूद है जिसको हमने नाम दिया हुआ है एनोड। एनोड का मतलब आप सबको पता है पॉजिटिव चार्ज, और कैथोड का मतलब आप सबको पता है नेगेटिव चार्ज। इस वजह से इसको discharge tube कहा जाता है। ये बात मैंने प्रीवियस वीडियो के अंदर भी समझाई थी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। At low pressure, pressure low कर दिया जाता है वैक्यूम पंप के ज़रिए। उसकी भी क्या वजह है, वैक्यूम पंप के ज़रिए सारा जो इसके अंदर प्रेशर होता है वो बाहर निकाला जाता है और अंदर एक ऐसी गैस डाली जाती है लाइक हीलियम है या नियॉन है हमारे पास, इस तरह की गैसेस डाली जाती हैं। उसकी वजह ये होती है कि इनके दरमियान इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जो होती हैं, मतलब इनके दरमियान जो बॉन्डिंग होती है वो बाआसानी ब्रेक हो जाती है। जब ब्रेक बाआसानी ब्रेक होगी तभी तो इसके एटम्स के अंदर जो हमारे पास फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं, इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन या इसके अंदर से जो रेज़ निकलनी है वो बाआसानी इसके अंदर से निकल पाएंगी। इसके अलावा प्रेशर का जो हमारे पास प्रेशर कम करने का जो दूसरा मकसद है वो ये है कि बॉयल scientist ने एक थ्योरी पेश करी थी, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उन्होंने कहा था कि प्रेशर डिक्रीज़ किया जाए किसी भी गैस का, जब प्रेशर डिक्रीज़ किया जाता है तो volume of the given gas, तो volume of the given gas is also increase, वो वैसे वैसे इंक्रीज़ हो जाएगा। मतलब अगर एक कंटेनर के अंदर या कहीं पर भी आपके पास गैस फील्ड है, उसका मुसलसल आप प्रेशर कम करवाते जाओ तो ख़ुद ब खुद गैस का जो वॉल्यूम होगा वो इंक्रीज़ हो जाएगा। अब मिसाल के तौर पे हीलियम गैस का एक पार्टिकल ये मौजूद है और इसका साइज़ ये है, लेकिन मैं प्रेशर को और कम करवाऊंगा तो हमारे पास अब इसका साइज़ और बड़ा हो जाएगा। अब अगर मैं इसके प्रेशर को और मज़ीद कम करवाऊंगा तो इसका साइज़ और बड़ा हो जाएगा। अब आप ख़ुद अंदाज़ा करें कि अब अगर ये एक एटम था, मिसाल के तौर पर हीलियम का ये एक एटम था, तो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन हमें इस तरह छोटे-छोटे नज़र आ रहे थे।
लेकिन जब उसका साइज़ बड़ा होगा तो ज़ाहिर सी बात है वो हमें इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन भी बड़े नज़र आएंगे। और अगर मज़ीद साइज़ बड़ा हो जाएगा तो फिर और मज़ीद जो है हमें प्रोटॉन नज़र आएंगे। तो इस तरीके से हमारे पास जैसे जैसे हम प्रेशर को बढ़ाते रहेंगे वैसे ही वैसे ही हमारे पास वॉल्यूम बढ़ता रहेगा। And the study of gas in discharge tube at low pressure he notice, scientist ने क्या नोटिस करा, the rays are emitted behind the cathode. Cathode के पास से कुछ रेज निकल रही हैं। Cathode ray tube experiment में विलियम scientist ने ऑब्जर्व करा था कि कैथोड से रेज निकल रही थी और एनोड की तरफ जा रही थी। वो जो हमारे पास निकल रही थी, जो cathode rays जो हमारे पास निकल रही थी वो निकल रही थी zero point zero zero one millimetre of H G के ऊपर, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन था इस वजह से इतने प्रेशर के ऊपर निकला। लेकिन प्रोटॉन चूँकि एटम के और मज़ीद अंदर होता है तो वो जाहिर सी बात है और देर से निकलेगा और ज़्यादा प्रेशर हमें कम करना पड़ेगा। तो जब zero point zero zero one millimetre of H G पर हम पहुँचे, scientist ने ऑब्ज़र्व करा, इतना रिड्यूस करा प्रेशर को, तो फिर एनोड से, एनोड से रेज निकली और वो कैथोड की तरफ गई। कहाँ से? एनोड से रेज निकली और वो कैथोड की तरफ मूव हुई। These rays are called anode rays. ये रेज कहलाती हैं हमारे पास anode rays. Anode की जब रेज निकली और कैथोड की तरफ गई तो scientist ने यहाँ पर हॉल्स कर दिए, इस कैथोड के ऊपर सुराख कर दिए ताकि बाआसानी हम उन रेज़ को देख सकें कि वो एनोड कैथोड के पास ही आना चाह रही थी या उनकी कोई और प्रॉपर्टी थी। और उस रे-, उस हॉल्स में से उनको पास करवाया और बाहर एक हमारे पास एक कंपाउंड पेस्ट कर दिया जिसे हम लोग कहते हैं जिंक सल्फाइड। जिंक सल्फाइड एक ऐसा कंपाउंड होता है जिसके साथ कोई रेज़ टकराती हैं तो वो फ्लोरेसेंस मतलब चमक प्रोड्यूस करती हैं। तो इस तरह ये रेज़ भी यहाँ टकराई तो यहाँ पर उन्होंने आके चमक प्रोड्यूस करी और अपना कलर जो है दिखाया। तो इस वजह से scientist को पता चल गया कि वो कैथोड की तरफ ही आ रही थी और वो एनोड रे, एनोड रेज ही थी।